नमस्ते। Orbis School की तरफ से हिंदी की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। हमने क वर्ग सीखा। क वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे। क, ख, ग, घ, अंग। उसके बाद में हमने च वर्ग सीखा। च वर्ग के भी पांचों व्यंजन सीखे। च, छ, ज, झ, य। उसके बाद में हमने सीखा ट, ठ, ड, ढ, अण, जो कि ट वर्ग था, है ना। उसके बाद में क्या आता है? त वर्ग। त वर्ग के पांचों व्यंजन त, थ, द, ध और न। उसके बाद में हमने क्या सीखा? प वर्ग। और प वर्ग के भी पांचों व्यंजन सीखे। प, फ, ब, भ और म। उसके बाद में क्या आता है? व्यंजन य। सही बताया, ये य वर्ग का पहला व्यंजन है और इसको बोलते हैं य की लाइन। तो आज हम नया व्यंजन सीखने वाले हैं और वो व्यंजन का नाम है व्यंजन य। चलो अब य की कहानी सुनते हैं। एक दिन यश और योग बगीचे में गए। बगीचे में उन्होंने देखा कुछ योगी योग कर रहे थे। थोड़ी दूर गए तो उन्होंने देखा कुछ लोग यज्ञ कर रहे हैं। उसके बाद में जब भी वो घर जा रहे थे, जब भी उन्होंने देखा कि एक युवक और एक युवती बगीचे में सैर कर रहे हैं। घर वापस आकर मम्मी ने यश और योग को व्यंजन य और उससे बनने वाले शब्द बताए। मम्मी ने बताया कि य से युद्ध होता है और य से योद्धा होता है जो युद्ध करता है। य से होता है याक और य से योगी भी होता है जो यज्ञ करता है। य से युवक होता है और य से युवती भी होती है। चलो अब य से शुरू होने वाले थोड़े और शब्द सीखते हैं और जो शब्द सीख चुके हैं उसका पुनरावर्तन करते हैं। ये है य से यज्ञ। आपको दोहराना है, दोहराना ना भूले। य से यज्ञ।
य से यज्ञ और होता है य से युवक। युवक मतलब जवान लड़का। जब भी अठारह साल का लड़का हो जाता है, उसको बोलते हैं युवक। और ये है य से युवती। युवती मतलब जवान लड़की। और ये है य से युद्ध। युद्ध मतलब लड़ाई। पुराने जमाने में योद्धा युद्ध करते थे। और होता है य से योद्धा। योद्धा मतलब जो युद्ध लड़ता है, वो है योद्धा। उसको फाइटर भी बोलते हैं। और होता है य से याक। याक एक एनिमल है, एक पशु है जो ठंडी जगह पर पाया जाता है। और होता है य से योगा। योगा मतलब एक्सरसाइज। ये योगी सूर्य नमस्कार कर रहा है, योग कर रहा है। य से योगा और होती है य से यात्रा। जब एक जगह से दूसरी जगह आप जाते हो घूमने के लिए, उसे बोलते हैं यात्रा। य से यात्रा। और ये है य से यात्री। जो लोग यात्रा करते हैं, घूमने जाते हैं, वो लोगों को यात्री बोलते हैं। य से यात्री। और ये है य से योगी। To practice writing Vyanjan Ya, as you all know, we require My Skill book. On page number 7979, we will practice writing Vyanjan Ya. For that, in the left side corner, we will write today's date, that is 10.9.20. After that, पहली और दूसरी लाइन के बीच में आधा गोला और उधर से एक छोटा सा कर्व बनाते हुए यहाँ आके हमको रुकना है, दूसरी लाइन को टच नहीं करना है। उसके बाद में हमको पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा बनानी है जो ये कर्व को भी टच करेगी। चलो बनाते हैं व्यंजन यह। पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक आधा गोला, फिर वहाँ से छोटा सा कर्व जो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा, यहाँ तक ही करना है, यहाँ से आपको छोड़ देना है। फिर उसको छू के जाने वाली पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी रेखा बनाएंगे। ये हो गया आपका व्यंजन य। पहली और दूसरी लाइन के बीच में एक आधा गोला, फिर छोटा सा कर्व बनाते हुए थोड़ा सा यहाँ तक जाना है, परंतु ध्यान रहे कि ये जो कर्व है वो दूसरी लाइन को टच ना करे। फिर ये कर्व को छू के जाने वाली पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा बनाएंगे। और हमेशा जैसे कि आपको मालूम है, हिंदी में हमको ये पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनानी नहीं भूलनी है। ये हो गया आपका य से यज्ञ। और एक बार ट्रेसिंग प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए फिर आपको अपने आप लिखना है। पहली और दूसरी लाइन के बीच में आधा गोला, फिर वहाँ से कर्व बनाते हुए थोड़ा सा नीचे तक, फिर वो दूसरी लाइन को टच नहीं करेगा। फिर पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन बनाएंगे जो ये कर्व को छू के जाती हो, और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका य। य से योगा। वापस एक बार लिखेंगे, आधा गोला, कर्व, पहली और तीसरी लाइन के बीच में standing line and sleeping line on the first line. य से यज्ञ, य से योगी। एक बार य की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए उसके बाद में हम प वर्ग जो ऑलरेडी सीख चुके हैं उसका एक बार पुनरावर्तन करते हैं। प वर्ग का पुनरावर्तन हम page number seven eight seventy eight पे करेंगे। जैसे कि आपको मालूम है, पहले हम लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखेंगे, उसके बाद में हमको ये चित्रों को अक्षरों से मिलाना है। तो ये क्या है? बस। बस जो शब्द है वो कौन से व्यंजन से शुरू होता है? सही बताया, व्यंजन ब। फिर हमको व्यंजन ब ढूंढना है। वेर is व्यंजन ब? हियर। फिर हमको ये डॉट और ये डॉट को मिलाना है और बोलना है बस से बस। ये क्या है? भवन। हाँ, सही बताया, व्यंजन भ यहाँ है। हमको भव से भवन ऐसे बोलना है और भ को भवन से मिलाना है। ये पिक्चर जैसे कि आपको मालूम है, ये चित्र पतंग का है और पतंग शब्द कौन से व्यंजन से शुरू होता है? सही बताया, प। और प यहाँ है। तो हम प से पतंग ऐसे बोल के प को पतंग से मिलाएंगे, उसकी जोड़ी भी ना बनाएंगे। उसके बाद में ये है फल। क्या है ये? ये टोकरी में फल है। फ से फल, फ यहाँ है। हमको फ से फल बोलना है और उसको मिलाना है फल से। हो गया। और ये क्या है? क्रोकोडाइल। उसको हिंदी में बोलते हैं मगर। और मगर शब्द है वो कौन से व्यंजन से शुरू होता है?
म से मगर, और म तो यहाँ है, तो हमको मगर को व्यंजन म से मिलाना है। ऐसे आपको प वर्ग का प्रैक्टिस करना है। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन य, उससे शुरू होने वाले शब्द, उसको लिखते कैसे है वो, और प वर्ग अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।